Hello students, welcome back to the channel. Myself Vaishnavi Sadan and हम डिस्कस कर रहे हैं Thakur Publication के book Introduction to Poetry and Phonetics. ये book Kurukshetra university and CRS university के सभी BA 3rd Semester के स्टूडेंट्स के लिए बनाई गई है and it is based on the latest NEP based syllabus. So students, अभी तक हमारी जो प्रीवियस वीडियोस रही हैं जो चैनल पर अपलोड की गई हैं उसमें हम लोग ने चैप्टर 4 तक का डिस्कशन कंप्लीट कर लिया है। अगर आप उन चैप्टर्स को देखना चाहते हैं तो लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल होंगे, आप वहां से जाके देख सकते हैं। एंड इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारे बुक का चैप्टर 5 जो कि है Sarojini Naidu, Song of a Dream and the Bangle Sellers. एक चीज याद रखिएगा, जिनका, जिनका कोर्स कोड जो है वो एम डबल सी है, ठीक है, उनके कोर्स में होगा the Song of the Dream, ठीक है, एंड जिसका कोर्स कोड या कोर्स टाइप जो है वो एम डी सी है, उनके लिए द, उनके कोर्स में होगा द Bangle Seller. सो अपने कोर्स के अकॉर्डिंग आप, अ, पोएम का एक्सप्लेनेशन देख लीजिएगा। अबाउट द ऑथर दोनों ही केसेस में सेम रहेगा। सो चलिए चलते हैं हमारे अबाउट द ऑथर पे, ठीक है, about the poetist, about the poet. So इनका नाम है Sarojini Naidu एंड एज मतलब अगर हम Sarojini Naidu जी की बात करते हैं तो हर कोई इन्हें जानता है, जो नहीं जानता है या, अ, जिसे हिस्ट्री एज सच नहीं पसंद है उसने जीएस में एक लाइन जो जरूर पढ़ी होगी वो है the nightingale of India is Sarojini Naidu, ठीक है। तो इसकी वजह से इनका नाम हर किसी ने सुना हुआ है, चाहे वो इंग्लिश लिटरेचर में सुना हो, चाहे वो हिंदी लिटरेचर में सुना हो, चाहे वो एसएसटी में सुना हो, चाहे वो जीके में सुना हो, बट इनका नाम सबने सुना होगा। सो इनका पूरा नाम जल्दी से देख लेते हैं। तो इनका पूरा नाम है, या आप कह सकते हो इनका मेडन नेम है, मेडन मतलब शादी से पहले का जो नाम था वो था इनका Sarojini Chattopadhyay and she was the daughter of Aghornath Chattopadhyay. अब इनके फादर की जब हम बात करते हैं तो ही वाज अ बंगाली ब्राह्मण एंड प्रिंसिपल थे ये नाजिम कॉलेज हैदराबाद के। आ, इनकी डेट ऑफ बर्थ आ जाती है थर्ड फेब, इनकी डेट ऑफ बर्थ आ जाती है थर्टीन फेब 1879, हैदराबाद में ही बॉर्न हुई थी ये। एंड, अ, खुद में ये जो है पॉलिटिकल एक्टिविस्ट रह चुकी हैं, फेमिनिस्ट थी, पोएटिस्ट थी एंड इनको जो है, अ, ये जो है सिर्फ हमारी, अ, इंडियन नेशनल कांग्रेस की first president, first female president ही नहीं, बल्कि ये हमारी कंट्री की first Indian female state governor भी रह चुकी हैं। मैं इंडियन क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि, अ, अगर हम फर्स्ट फीमेल गवर्नर की बात करते हैं तो वो हो जाती है हमारी एनी बेसेंट, ठीक है, पर वो, अ, इंडियन नहीं थी, ठीक।
अगर इंडियन ओरिजिन की हम बात करते हैं तो वो आ जाती है हमारी Sarojini Naidu. अगर स्कूलिंग की बात करते हैं तो एट द एज ऑफ 12 इन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ मद्रास ज्वाइन कर लिया था एंड वहाँ पे इन्होंने 1895 से 1898 तक पढ़ाई की है, ठीक है। इसके बाद इन्होंने अपना एजुकेशन जो है वो ग्रिंटन कॉलेज कैम्ब्रिज में कंटिन्यू किया है एंड वहाँ पे भी उन्होंने कई सारे सोशल कैंप्स थे, कैंपेन्स थे जिन्हें इन्होंने इंग्लैंड में ज्वाइन किया था। इन्होंने काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट शो किया था इंडियन नेशनल कांग्रेस मूवमेंट्स में एंड ये आप कह सकते हो गांधीयन बिलीव्स जो थे या गांधी जी का जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चला था उसमें बहुत ज़्यादा बिलीव करती थी एंड इन्होंने गांधी जी को कई जगह सपोर्ट भी किया है। ओके, इसके अलावा इसके अलावा ये eastern Africa and South Africa में भी गई हैं 1924 में एंड वहाँ पे जो इंडियंस रहते थे उनकी वेलबींग का भी इन्होंने ख्याल रखा है। इसके बाद जो है नेक्स्ट ईयर जो है ये फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट बन गई इंडियन नेशनल कांग्रेस की, ये मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। इसके बाद जो है 1928 से 29 के बीच में इन्होंने नॉर्थ अमेरिका ट्रैवल किया और वहाँ पे बहुत सारे लेक्चर्स डिलीवर किए कांग्रेस मूवमेंट्स को लेके। अब ये ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट काम करती थी, आप कह सकते हो कि उनके रूल के अगेंस्ट काम करती थी, गांधी जी के साथ काम करती थी, इसी वजह से इनको कई बार इम्प्रिजन भी किया गया है, जेल में भी डाला गया है। एंड uh, सबसे पहले इन्हें 1930 में जेल में डाला गया था, फिर 1932 में डाला गया था एंड इसके बाद जो है 1934, 1942 से 1943 तक ये जेल में रही। ओके, इसके बाद जब ये रिलीज हुई थी तो ये गांधी जी के साथ लंदन में गई थी एंड वहाँ पे इन्होंने राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस था for India Indian and British cooperation जो कि 1931 में हुआ था, उसमें इन्होंने पार्टिसिपेट भी किया था गांधी जी के साथ। एंड ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि ये इंडिया की गवर्नर भी रही हैं। यूनाइटेड प्रोविंसेस की, यूनाइटेड प्रोविंसेस जो है वो उत्तर प्रदेश का पुराना नाम है। जब ब्रिटिशर्स थे तब उत्तर प्रदेश नहीं था, ब्रिटिशर्स के टाइम पे उसे यूनाइटेड प्रोविंसेस कहा जाता था। सो 1947 में जो है ये यूनाइटेड प्रोविंसेस या उत्तर प्रदेश की ये गवर्नर बनी। एंड uh, इसके बाद जो है सेकेंड मार्च 1949 में she died of a cardiac arrest in the government house. Okay, इनके कुछ वर्क्स की बात कर लेते हैं तो सबसे जो फेमस वर्क्स आ जाते हैं वो आते हैं इनका द गोल्डन थ्रेशोल्ड 1905 में पब्लिश हुआ था, the bird of time 1912, the broken wings 1917 and the feather of the dawn 1961। So ये है हमारी ऑथर। अब इनका जो इम्पैक्ट रहा है वो इंडिया में मतलब पॉलिटिकली तो रहा है क्योंकि एक एक्टिविस्ट और फेमिनिस्ट थी, लिटरेचर में भी इनका काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूशन रहा है। एंड इनके मतलब वैसे तो पोएम्स बहुत सारे लोग लिखते हैं, बट जो जिस सिंप्लिसिटी के साथ इन्होंने पोएम्स कंपोज की हैं एंड जो उनका पेन था, उनका खुद का जो पेन था, उनकी खुद की लाइफ की जो सफरिंग्स थी एंड ओवरऑल जो इंडिया की सफरिंग्स थी एंड इंडिया को वास्ट लेवल पे रिप्रेजेंट किया है इन्होंने बहुत सिंपल और एक्यूरेट वर्ड्स के साथ। एंड इसी वजह से हम अभी भी Sarojini Naidu जी की बुक्स जो हैं वो लिटरेचर में, चाहे वो हिंदी लिटरेचर हो चाहे वो इंग्लिश लिटरेचर हो, हम अभी भी पढ़ते हैं। सो ये थी हमारी ऑथर। अब हम चलते हैं जो हमारी फर्स्ट पोएम है, इसका नाम है Song of a Dream, ठीक है। एंड ये मैंने आपको पहले ही बता दिया कि जो फर्स्ट पोएम है यानी कि Song of a Dream जो है वो जिनका course time M course type M C C है उनके लिए है। ओके, सो फर्स्ट स्टैंजा पे चलते हैं। फर्स्ट स्टैंजा आ जाता है, once in the dream of a night I stood lone in the light of a magical wood, soul deep in visions that poppy like sprang, the spirits of truth were the birds that sang, the spirits of love were the stars that glowed, the spirits of peace were the streams that flowed in that magical wood. तो कुछ चीज़ें आप देख लीजिए इसमें जो है पोएटिस जो है हमारी जो स्पीकर है वो बात करिए एक सपने की जो कि उन्हें जो है एक मैजिकल वर्ल्ड में ले जा रहा है। मैजिकल वुड यहाँ पे लिखा है, वुड यहाँ पे लकड़ी नहीं है, इसका मतलब है फॉरेस्ट। एक चीज याद रखिएगा, वुड लकड़ी को कहते हैं, वुड जो है वो फॉरेस्ट को भी कहा जाता है। तो मैजिकल वुड एक मैजिकल जंगल में लेके गई, ठीक है। एंड यहाँ पे क्या हो रहा था कि एक बार वो सपने में देख रही हैं या रात के समय वो अपने सपने में देखती हैं कि वो एक मैजिकल वुड में अकेली खड़ी हुई हैं, ठीक है। एंड uh, उस विजन में, उस ड्रीम में वो इतनी ज़्यादा खोई हुई हैं जैसे कि एक पॉपी प्लांट जो है, पॉपी प्लांट जो है वो यूजुअली हम लोग नशे के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। जैसे पॉपी प्लांट का नशा होता है एंड उसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा खो जाते हैं, ठीक है। वैसे ही वो अपने ड्रीम में बहुत ज़्यादा खो गई हैं, वो बहुत आ, बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो गई है, बहुत गहरी नींद में वो चली गई हैं अपने ड्रीम में, ठीक है। एंड इस फॉरेस्ट में क्या है, इस मैजिकल फॉरेस्ट में क्या है, सो इस मैजिकल फॉरेस्ट में क्या है कि स्पिरिट ऑफ ट्रुथ जो है वो बर्ड्स का फॉर्मेशन लिए हुए हैं या बर्ड्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं या बर्ड्स जो है वो सिंबलाइज कर रहे हैं, रिप्रेजेंट कर रहे हैं स्पिरिट्स ऑफ ट्रुथ को। एंड ये सिंग कर रही हैं, गाना गा रही हैं, जैसे जो चिड़िया चहचहा रही होती है वैसे वो उस जंगल में स्पिरिट ऑफ ट्रुथ जो है वो चिड़िया का फॉर्मेशन लेके, चिड़िया का रूप लेके जो है वो गाना गा रही है या चहचहा रही है, ठीक है। एंड स्पिरिट्स ऑफ लव क्या कर रही हैं, वो स्टार्स बन के ग्लो कर रही हैं, ठीक है। स्पिरिट्स ऑफ लव यानी कि प्यार के जो स्पिरिट्स हैं वो क्या कर रही हैं, वो स्टार्स का फॉर्मेशन लिए हैं या स्टार्स जो है वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं, सिंबलाइज कर रहे हैं स्पिरिट्स ऑफ लव को, एंड वो स्काई में जो है वो ग्लो कर रहे हैं। स्पिरिट्स ऑफ पीस जो है वो फ्लोइंग स्ट्रीम्स की तरह बने हुए हैं कि वो कंटिन्यूसली बहुत शांत, मतलब आप किसी ऐसे एरिया में चले जाए जहाँ पे जंगल हो एंड पास में एकदम शांति सी नदी, नदी क्या पानी जैसा बह रहा हो, तो वो एरिया जो होता है या वो जो पर्टिकुलर स्पॉट होता है वो बहुत सरीन लगता है, बहुत सररियल लगता है। तो वैसे ये सपना भी जो है वो बहुत ही सररियल है, बहुत सरीन है। एंड स्पिरिट जिस तरीके से जिस तरीके से जो स्प्रिंग बहता हुआ एकदम शांति हमें दिलाता है, एक सरीन एक्सपीरियंस कराता है, वैसे ही आ, उस फॉरेस्ट की जो स्ट्रीम है वो इन्हें नज़र आ रही है, आप कह सकते हो रिप्रेजेंट कर रही है स्पिरिट ऑफ पीस को। एंड लास्ट लाइन में वो फिर से रिपीट करते हुए कहती हैं कि आ, ये वो जंगल है, मैजिकल जंगल है जहाँ पे मैं सो रही हूँ। सो अगेन वो एम्फसाइज कर रहे हैं कि ये सच नहीं है, it is just a dream. Context जल्दी से इसका देख लेते हैं। तो कंटेक्स्ट कंटेक्स्ट ये है कि जो ऑथर है या पोएट जो है वो एक ड्रीम लाइक एक्सपीरियंस की बात कर रहा है जिसमें वो एक मैजिकल वुड में है रात के समय, एंड इस मैजिकल वुड में एक मिस्टिकल प्लेस है जहाँ पे अलग अलग स्पिरिचुअल एंटिटीज हैं जो मैनिफेस्ट हो रही हैं नेचुरल एलिमेंट्स की तरह। ठीक है, एक्सप्लेनेशन जल्दी से देख लेना है। तो एक्सप्लेनेशन यही है कि पोएम जो है वो स्टार्ट होती है कि स्पीकर जो है वो नाइट टाइम में अपने सपने में है एंड वहाँ पे भी वो जो है एक आउटवर्डली एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस कर रहा है। एंड इस ड्रीम में क्या है, uh, जो ड्रीम है वो बहुत ही रियलिस्टिक लग रहा है एंड फ्लूइड एंड बाउंडलेस लग रहा है। सपने में यही होता है, सपने में आप कुछ भी पा सकते हो, कुछ भी हो सकता है। तो उस सपने में भी यही चीज़ लग रहा है कि वो रियलिस्टिक तो लग रहा है बट वो फ्लूइड और बाउंडलेस है कि इस सपने में कुछ भी हो सकता है, क्योंकि वो फॉरेस्ट कैसा है, वो एक मैजिकल फॉरेस्ट, मैजिकल फॉरेस्ट में कुछ भी हो सकता है। एंड ये जो इंचैंटेड फॉरेस्ट है वो एक मैजिकल लाइट से लो कर रहा है। हमारी जो पोएटिस्ट है, स्पीकर है, वो उस फॉरेस्ट में अकेले है वहाँ पे। एंड ये जो अकेलापन है, ये जो सॉलिट्यूड है, ये इम्प्लाई करता है दो चीज़ों का। पहला आ जाता है पर्सनल इंट्रोस्पेक्शन को, ठीक है, कि वो आत्ममंथन करना चाह रही है, एंड दूसरा शो करता है एक इंटीमेट कनेक्शन हमारे जो सराउंडिंग, हमारा जो नेचर है उससे, ठीक है। तो सॉलिट्यूड का यहाँ पे हर एक शब्द का मतलब है इस पोएम में, तो ध्यान रखिएगा। ये जो सॉलिट्यूड, वो कह रही है कि मैं अकेले हूँ, ठीक है, I am alone या लोन। सो इसका सिंबल यही है कि मुझे टाइम मिल रहा है पर्सनल इंट्रोस्पेक्शन करने का, आत्मचिंतन करने का या आत्ममंथन करने का, एंड साथ ही मुझे जो है आ, हमारा जो नेचर है वो फॉरेस्ट का जो सराउंडिंग, मुझे उससे कनेक्ट होने का मौका मिल रहा है, ठीक है। अभी एनवायरनमेंट को डिस्क्राइब कैसे करें कि जो मैजिकल लाइट है वो कैसी है, वो सररियल है, एथर्नल एनवायरनमेंट दे रही है एंड एक तरीके से इंचैंटिंग और इल्यूमिनेटिंग है। इंचैंटिंग मतलब मंत्रमुग्ध करने वाली है एंड इल्यूमिनेटिंग मतलब बहुत ब्राइट लाइट। सो इसी में जो है वो आगे बोलते हैं कि ये जो सपना है या ये जो विजन है वो ऐसे लग रहा है जैसे कि एक पॉपी प्लांट हो। एंड मैंने आपको पहले बताया पॉपी प्लांट क्या होता है कि वो एसोसिएट होता है नशे से, सपने से या ड्रीम से, एक तरीके की सेडक्टिव प्रॉपर्टी वो रखता है। सो, इसी वजह से यहाँ पे वो कंपैरिजन कर रही हैं कि ये जो विजन है ये वो विजन में इतना ज़्यादा खो गई हैं कि अब उन्हें हिप्नोटिक क्वालिटी जैसी फीलिंग आ रही है, उन्हें जैसे लग रहा है कि वो नशे में है या बहुत ज़्यादा खो गई हैं वो। एंड इसी वजह से वो जो एक्सपीरियंस वो एम्फसाइज एक्सपीरियंस कर रही हैं वो बहुत ज़्यादा विविड एंड सरियल एक्सपीरियंस लग रहा है। इसके आगे जो है वो डिस्क्राइब करती हैं कि ये जो वुड है इसमें बर्ड जो है वो एम्बॉडी किए हुए रिप्रेजेंट कर रहे हैं स्पिरिट्स ऑफ ट्रुथ को एंड वो सच को जो है वो गा रहे हैं। एंड इससे जो है इसका सिंपल सा इम्प्लीकेशन ये है कि सच जो है वो हमेशा हार्मोनियस होता है, ब्यूटीफुल होता है एंड वो हमेशा सामने आ जाता है, ठीक है, वो रिवीलिंग क्वालिटी रखता है। जैसे बर्ड्स की वॉइस मेलोडियस होती है वैसे ही सच भी जो है वो मेलोडियस होता है। इसके बाद जो है वो कहते हैं कि जितने भी स्टार्स हैं उस स्काई में या उस फॉरेस्ट में, ठीक है, वो रिप्रेजेंट करते हैं स्पिरिट ऑफ लव को। एंड ये भी जो है एक इम्प्लीकेशन देता है कि आसपास उनको प्यार, मतलब उन्हें बहुत वार्म फील हो रही है, उन्हें बहुत अच्छा लग रहा है, एक कंफर्टिंग एंड अपलिफ्टिंग एनवायरनमेंट उनको वहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। एंड एट लास्ट वो कहते हैं ये जो फ्लोइंग स्ट्रीम है वो एम्बॉडी करती है स्पिरिट ऑफ पीस को, जिसकी वजह से उन्हें एक सेरेनिटी भी मिलती है, पीस भी मिल रहा है जो नेचर में यूजुअली हमें सजेस्ट हो जाता है। एंड मैजिकल वुड है तो ये सारे इम्प्लीकेशंस उन्हें वहाँ पे मिल रहे हैं। वहाँ पे उन्हें बहुत शांति, बहुत अच्छा लग रहा है, एक अपनापन लग रहा है and she feels like she belongs there. Okay, so ये तो है हमारा फर्स्ट स्टैंजा। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टैंजा पे। सो ये तो बात हो गई अलग अलग सिंबल्स की एंड स्टैंजा को वो कंक्लूड करते हैं इस लाइन के साथ कि जो मैजिकल फॉरेस्ट है वो लैंड ऑफ स्लीप में है, मतलब वो पूरी तरीके से इम्प्लाई कर दे रहे हैं। पहले तो उन्होंने इम्प्लाई कर दिया कि मैं सपना देख रही हूँ, वो फिर से एक ही लाइन रिपीट करके वो बताना चाह रही हैं कि जो ये जो एक्सपीरियंस है, ये जो चीज़ें वो बता रहे हैं, ये सब उनके सपने में हो रहा है, ऑर्डिनरी रियलिटी में ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। हर चीज़ जो है वो एक डीपर इमोशनल और स्पिरिचुअल कनेक्शन है जो कि वो अपने सपने में फील कर रही है, ठीक है। सो ये हो गया हमारा स्टांजा वन। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टांजा पे। Alone in the lights of that magical grove, I feel the stars of the spirit's love and gleam round my delicate youth, and I hear the song of the spirits of truth. To quench my longing, I bend me low by the streams of the spirits of peace that flow in that magical wood in the land of sleep. सब क्या हो रहा है कि वो अकेली जो है, अभी भी वो फिर से फिर से वो एक लाइन रिपीट कर रही है कि वो मैजिकल वुड वुड में जो है वो अकेली है, जंगल में अकेली हैं एंड वहाँ पे जो है एक मैजिक, वो एक मैजिकल ग्रूव है। ग्रूव मतलब भी होता है फॉरेस्ट, ठीक है। सो वो फिर से इम्प्लाई कर रही हैं कि मैं एक मैजिकल वुड में हूँ, अकेले हूँ एंड वहाँ पे एक इल्यूमिनेटिंग लाइट है, एक बहुत ही आप कहते हो कह सकते हो एक बहुत ही सरियल लाइट है, ठीक है। एंड जब वो वहाँ पे अकेले खड़ी खड़ी रहती हैं तो वहीं पे उसी टाइम क्या होता है कि ये जो स्टार्स हैं वो उनके आसपास आके ग्लो करने लग रहे हैं, इनको पूरी तरीके से आप कह सकते हो ब्लैंकेट कर लिए हैं, कवर कर लिए हैं एंड वो जो है वो स्पिरिट्स ऑफ लव का प्यार जो है, वो जो वार्मथ है वो फील कर पा रही है, कंफर्टिंग एनवायरनमेंट इनको मिल रहा है उन स्टार्स की वजह से। माय डेलिकेट यूथ का मतलब यही है कि इस समय जब वो पोएम लिख रही हैं, स्पीकर जो है वो यंग है एंड उनकी बॉडी पूरी तरीके से यंग है, ठीक। सो वही चीज़ है कि मेरी यंग बॉडी में आप कह सकते हो या मेरे आसपास जो है वो स्टार्स आ गए हैं जिनकी वजह से मुझे कंफर्टिंग फीलिंग आ रही है, ठीक है। अब ये कंफर्टिंग फीलिंग आ ही रही है एंड इसी के साथ उन्हें सुनाई देती है द स्पिरिट्स ऑफ ट्रुथ की आवाज़, यानी कि जो बर्ड्स हैं उनकी uh, आवाज़ भी उन्हें सुनाई दे रही है, उनकी चर्पिंग भी उन्हें सुनाई दे रही है। अब इतना सब हो ही रहा है, इसी टाइम वो डिसाइड करती हैं कि उन्हें प्यास, डिसाइड भी क्या करती हैं, उनको प्यास लग रही है तो वो सोचती हैं कि चलो ठीक है, ये जो स्पिरिट ऑफ पीस है, uh, यानी कि जो स्ट्रीम फ्लो हो रही है इसमें मैं पानी पी लेती हूँ। सो, आगे की लाइंस में उन्होंने यही चीज़ लिखा है कि मैं जो है uh, मेरा मन कर रहा था पानी पीने का, तो मैंने क्या किया, मैं जो स्ट्रीम है उसमें झुक, उसके सामने जो है वो झुक गई ताकि मैं stream of spirits of peace से जो है वो पानी पी सकूँ, ठीक है। एंड फिर से उन्होंने लास्ट लाइन रिपीट कर दी है, in the land of in that magical wood in the land of sleep. तो वो फिर से इम्प्लाई कर रही है कि जो मैजिकल वुड है वो मेरे सपने की दुनिया है, एक्चुअल एक्चुअलिटी में ये नहीं है, ओके। कंटेक्स्ट जल्दी से देख लेते हैं। तो कंटेक्स्ट यही चीज़ है कि इसमें जो है वो एक डीप सरीन मैजिकल एक्सपीरियंस की बात कर रही हैं, जिसमें जो है अलग अलग सिंबॉलिक इमेजिनरी यूज हुई है एंड uh, एक सेंस ऑफ इनर फुलफिलमेंट आपको देखने को मिल रही है। इनर फुलफिलमेंट आपको देखने को मिल रही है कि भैया उन्हें कंफर्ट भी मिल रहा है, उन्हें सच की आवाज़ भी सुनाई दे रही है एंड उसके बाद जो है वो पीस भी पा पा रही हैं, लाइक एक सुकून भी उन्हें मिल रहा है, ठीक है। तो वही चीज़ आपको लास्ट स्टैंजा में या सेकंड स्टैंजा में आपको देखने को मिल सकती है। तो एक्सप्लेनेशन यही है कि सेकंड या लास्ट स्टैंजा में जो है स्पीकर जो है वो खुद को पाती हैं कि वो मैजिकल मैजिकल ग्रूव में या मैजिकल फॉरेस्ट में अकेली हैं, सेक्लूडेड एरिया है ये, इंचैंटिंग पार्ट है ये फॉरेस्ट का, एंड यहाँ पे लाइट का वही चीज़ आ रहा है। फिर से वही चीज़ जो फर्स्ट स्टैंजा में बोली गई थी कि ये एक एथरियल इल्यूमिनेशन है, यानी कि ये एक आउटवर्डली एक्सपीरियंस है, आउटवर्डली एटमॉस्फेयर है जो वो एक्सपीरियंस कर रही हैं, ठीक है। एंड इस टाइम पे अगेन वही अ, अकेले होने का या आइसोलेटेड होने का इंडिकेशन वही है कि वो पर्सनल इंट्रोस्पेक्शन करना चाह रही हैं, सॉलिट्यूड को, ये जो सॉलिट्यूड इनको मिल रहा है इसकी वजह से इन्हें जो है वो अपनी अंदर से जो उनकी अंतरात्मा है उससे जो वो है कनेक्ट होके एक सुकून भरा पल पा पा रही हैं। इसके अलावा वो आगे स्पीकर जो है आगे डिस्क्राइब करता है कि ये जो स्टार्स हैं वो उनके आस स्टार्स का तो ये तो मैंने आपको बता ही दिया कि वो सिंबलाइज कर रहे हैं स्पिरिट ऑफ लव, एंड वो जो है उनके आसपास पूरी तरीके से आ गए हैं एंड ये क्या कर रहे हैं, they are making the speaker feel pure and guiding her and illuminating around her, okay. And ये जो गैदर हो गए हैं इसकी वजह से जो है स्पीकर जो है uh, एक protective and nurturing presence feel कर पा रही है, ठीक है। एंड uh, ये जो इन्होंने डेलिकेट यूथ फ्रेज यूज किया था, तो इसका मतलब सिंपल सा है कि uh, उनकी जो एज है वो एक कम है, उनका जो इनोसेंस है एंड जो एक यूथ की सेंसिटिविटी होती है, एक यंग इंसान की सेंसिटिविटी होती है, वो अभी भी उनके अंदर है एंड इसी वजह से uh, ये जो स्पिरिट ऑफ लव है वो इन्हें वार्मथ और कंफर्टिंग और नरिशिंग फीलिंग दे पा रहा है, ठीक है। एंड इसके बाद स्पीकर आगे कंटिन्यू करता है कि वो स्पिरिट्स ऑफ ट्रुथ से मिलती है, स्पिरिट्स ऑफ ट्रुथ की आवाज़ वो सुनते हैं जो कि बर्ड के सिंबलाइज किया गया है, बर्ड्स के थ्रू सिंबलाइज किया गया है एंड uh, सच को जो है वो बर्ड्स का जो चर्पिंग होता है, बर्ड्स का जो गाना होता है उससे कंपेयर किया गया है। सो ये जो गाना है या आप कह सकते हैं ये जो चर्पिंग है वो कैसा है, वो एक हार्मोनियस है, ब्यूटीफुल है, रेवलेशन काफ़ी अच्छा दे रहा है एंड सच जो है वो सामने आ रहा है, लाइफ का जो सच है वो ऑथर के सामने आ रहा है, पोएटिस के सामने आ रहा है एंड उसकी वजह से स्पीकर जो है वो बहुत ज़्यादा खुश है। अब इतना ज़्यादा सुकून पाने के बाद उनको आ, उनका मन लॉन्गिंग, डीप लॉन्गिंग, यानी कि उनका मन करता है या उनकी इच्छा आती है कि वो स्पिरिट्स ऑफ पीस यानी कि वो जो स्ट्रीम फ्लो हो रही थी वहाँ से थोड़ा पानी पी लें, यानी कि पीस को भी वो अटेन कर लें एंड इसको इसको पीने के बाद ये आप कह सकते हैं जो स्ट्रीम उन्होंने टच किया है ये सिंबलाइज करता है ट्रैंक्विलिटी एंड कामनेस को जो कि ऑथर फील कर पा रही है। एंड इसका सिंबलाइजेशन सिर्फ इतना सा है कि वो एक इमोशनल और स्पिरिचुअल जो उनकी थर्स्ट थी वो इस सपने में उनकी कंप्लीट हो गई है। अब वो जो है पूरी तरीके से एक सुकून भरी लाइफ में है। एंड फिर से उन्होंने लास्ट लाइन रिपीट कर दी है एंड लास्ट लाइन का मतलब वही चीज़ है, the magical forest, the magical wood in the land of sleep. So फिर से ये चीज़ वो एक्सप्लेन कर रही है कि ये जो भी एक्सपीरियंस है इनका ये आ, सपनों की दुनिया में हो रहा है एंड इसमें भी उन्होंने आ, अपने सपनों की दुनिया में जो है उन्होंने अपना स्पिरिचुअल, अपना इमोशनल फुलफिलमेंट अचीव कर लिया है। उन्हें लव, ट्रुथ और पीस तीनों ही चीज़ें उन्हें अपने सपने में मिल गई हैं। सो स्टूडेंट ये तो हो गई हमारी first poem Song of a Dream. अब हम चलते हैं हमारी नेक्स्ट पोएम। सो हमारी सेकंड पोएम जो है वो है द Bangle Sellers. सो ये पोएम जो है ऑथर ने या पोएटस ने तब लिखी है, इसमें वो Bangle Sellers की तारीफ कर रही है एंड उसमें भी जो है स्पीकर जो है वो हमारे Bangle Sellers हैं, ठीक है। एंड वो अपने बारे में भी बता रहे हैं एंड जो है वो अलग अलग ओकेजन्स पे या एक और एक फीमेल जो होती है, एक लड़की जो होती है वो कैसे डिफरेंट डिफरेंट एज में जो है डिफरेंट डिफरेंट कलर्स की, डिफरेंट डिफरेंट टेक्सचर्स की चूड़ियाँ पहनती है, बैंगल्स पहनती है, उसको लेके ये पूरा डिस्क्रिप्शन उन्होंने इस पोएम में दिया है। ओके, सो फर्स्ट आंसर है bangle sellers are we who bear our shining loads to the temple fair, who will buy these delicate bright rainbow tinted circles of light?
Lustrous token of radiant lives for happy daughters and happy wives. तो सिंपल सा है, इसमें जो है Bangle Sellers के बारे में बात की गई फर्स्ट स्टैंजा में कि Bangle Sellers ये वो इंसान है, वी को जो है रेफर कर दिया गया है। यहाँ पे वी जो है वो Bangle Sellers को ही कहा जाता है। तो Bangle Sellers जो है वो अपने बारे में बोल रहे हैं कि हम Bangle Sellers हैं और हम जो है उठा के भारी सामान उठा के ला रहे हैं टेम्पल फेयर में, मतलब मेले में लेके आ रहे हैं और वहाँ पे जो है आ, अपना हम ये बैंगल सेल करना चाह रहे हैं, चूड़ियाँ सेल करना चाह रहे हैं। आगे क्वेश्चन करें कि कौन खरीदेगा, कैसी कैसी चीजें हैं, कैसी बैंगल्स हैं, डेलिकेट बैंगल्स हैं, ब्राइट बैंगल्स हैं, रेनबो टिंटेड जो है सर्कल ऑफ लाइट। ठीक है, ये जो इतना पूरा ये जो चार वर्ड्स इन्होंने यहाँ पे यहाँ तक लिखे हैं, ये ये पूरे फ्रेज का जो मीनिंग है ये सिर्फ बैंगल्स को जो है डिस्क्राइब करने के लिए है। इसके आगे lustrous token of radiant light, ये फ्रेज भी उन्होंने यूज किया है बैंगल्स को डिस्क्राइब करने के लिए कि बैंगल्स जो हैं वो एक तरीके से बहुत ही लस्ट्रस होते हैं, शाइनी होते हैं एंड वो लाइफ को बहुत अच्छे से डिनोट कर लेते हैं, एक रेडिएंट लाइफ को वो डिनोट करते हैं। एंड सिंस एंड ये किसी के लिए पसंद है, ये जो है डॉटर्स को भी पसंद है। जब uh, उस टाइम की बात कर लेते हैं, अभी तो लड़कियां चूड़ियां पसंद पहनना ज़्यादा पसंद नहीं करती, उस टाइम पे जो है लड़कियां चूड़ियां पहनना बहुत पसंद करती थी। तो जितनी भी डॉटर्स हैं जब उनके फादर्स या उनके ब्रदर्स जो है उनके लिए चूड़ियां ले आते थे, बैंगल्स ले आते थे, तो वो बहुत ज़्यादा खुश होते थे। वही चीज़ वो कह रहे हैं कि आ, कौन पहनेगा, तो कौन पहनेगा, हैप्पी डॉटर्स पहनेंगी एंड हैप्पी वाइफ्स पहनेंगी। वाइफ्स तो जितनी भी हमारी मैरिड वुमेन है वो सब चूड़ियाँ पहनती ही हैं, बैंगल्स पहनती ही हैं, सो उनके लिए ये बैंगल्स बनी है। ओके, स्टैंजा का कंटेक्स्ट देख लेते हैं। तो poem is set in the traditional Indian context where fairs and markets are common, especially around the temples. These fairs are placed places of commerce and celebration for people to come and buy various goods including bangles. So context यही है कि आ, ये जो हमारा पूरा सेटअप है ये आ, मेले में है एंड ऐसा वैसा मेला नहीं, स्पेशली जो है जो टेम्पल्स के पास मेला लगता है, तो टेम्पल्स के पास बहुत सारे मेले लगते थे एंड ये जो मेले लगते थे, फेयर्स लगते थे, ये एक तरीके से कॉमर्स का यानी कि ट्रेड का जो है एक बहुत ही अच्छा सोर्स होते थे। और इसके अलावा लोग फेस्टिवल सेलिब्रेट करने या कुछ भी पूजा होती है या कोई भी चीज़ होती है उसको सेलिब्रेट करने के लिए टेम्पल्स के पास गैदर होते थे एंड वहाँ पे अलग अलग गुड्स जो है वो सेल किए जाते थे एंड उन गुड्स में से एक गुड होता था हमारे बैंगल्स। ठीक है, एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो एक्सप्लेनेशन इजी सा है कि इसमें जो है कि बैंगल सेलर का इंट्रोडक्शन दिया गया है कि वो टेम्पल फेयर में गया हुआ है बैंगल्स का ट्रेड करने के लिए एंड वो एक स्ट्रीट वेंडर है एंड वो अलग अलग वर्ड्स यूज कर रहा है, अलग अलग टर्म्स यूज कर रहा है ताकि वो बैंगल्स को जो है वो डिस्क्राइब कर सके। So delicate bright rainbow tinted circles, ये सब जो है बैंगल्स के लिए यूज किए गए हैं।
एंड इन्हीं के साथ जो है ये फ्रेजेस यूज करके वो जितने भी उनके आसपास आ रहे हैं, जितने भी लोग आ रहे हैं, उनको जो है वो अपने पास बुला रहा है, उनको सेल करने की कोशिश कर रहा है उनकी डॉटर्स और उनकी वाइफ्स के लिए। एंड ये जो फ्रेज है lustrous token of radiant lives, इसका यूज कर रहे हैं कि बैंगल्स जो है वो इंडियन कल्चर में एक बहुत ही सिग्निफिकेंट या आप कह सकते हो बहुत ही एक एक वैल्यू, एक बहुत ही सिग्निफिकेंट वैल्यू रखते हैं एंड ये सिंबलाइज करते हैं हैप्पीनेस और सक्सेस को, ठीक है। सो यही फ्रेज का यूज करके वो यही चीज समझाने की कोशिश कर रहे हैं। ओके, नेक्स्ट स्टैंजा पे चलते हैं। तो नेक्स्ट स्टैंजा में जो है पोएटिस ने जो है अलग अलग एजेस, मैंने आपको पहले बोला कि इसमें जो है आपको अलग अलग एजेस का बताया गया कि किस एज में किस एज ग्रुप की लड़कियां या किस एज ग्रुप में विमेन जो है वो किस तरीके की बैंगल्स जो है वो पहनते हैं, ठीक है। सो स्टैंजा देख लेते हैं। Some are made for the maiden's wrist, silver and blue as the mountain mist. Some are flushed like the birds of birds that dream on the tranquil brow of a woodland stream. Some are aglow with the bloom that cleaves to the limbed glory of newborn leaves. तो इसमें जो है दो स्टेजेस के या दो एज ग्रुप्स की बात की गई है। सबसे पहला है कि जो मेडन्स है यानी कि जिनकी शादियां नहीं हुई हैं, जो अभी यंग एज पे आई हुई हैं, ठीक, उनके लिए जो है उन्होंने कहा है कि सिल्वर और ब्लू चूड़ियाँ जो है, ब्लू बैंगल्स जो है वो अच्छी लगेंगी एंड वो एक माउंटेन मिस्ट का जैसे धुंध होती है कि वो एक नए को एंड मिस्टीरियस रहता है जिसका फ्यूचर, या जब माउंटेन पे मिस्ट रहती है तो आप श्योर नहीं रहते कि आसपास क्या है। तो वैसे ही जो यंग मेडन्स हैं वो जो है ब्लू और सिल्वर कलर के बैंगल्स पहनना प्रेफर करती हैं क्योंकि उनकी जो लाइफ है वो अभी बहुत ही मिस्टीरियस है, वो श्योर नहीं है कि वो अपनी लाइफ में आगे क्या करेंगे। इसके अलावा इसके अलावा जो है वो ये जो कलर्स हैं, ये जो बैंगल्स हैं, उनके ड्रीम्स को शो करते हैं एंड वो शोकेस करते हैं कि जैसे एक बड होता है एंड वो आगे जाके ब्लूम करके एक फ्लावर बनेगा या एक प्यारा सा खूबसूरत सा आगे जाके उसका एक फ्यूचर रहेगा, वो चीज़ जो है आपको यहाँ देखने को मिल जाती है। कंटेक्स्ट की बात करते हैं तो कंटेक्स्ट यही है कि ये लाइन जो है वो विविड डिस्क्रिप्शन देती है अलग अलग टाइप्स के बैंगल्स का, जिसमें वो सबसे पहले बात करते हैं ऐसी बैंगल्स जो कि मेडन्स को यानी कि जो यंग विमेन है जिनकी अभी शादी नहीं हुई उनको पहनना चाहिए। एक्सप्लेनेशन जल्दी से देख लेते हैं। तो एक्सप्लेनेशन ये है कि सेकंड स्टैंजा में जो है अलग अलग बैंगल सेलर जो है वो अलग अलग बैंगल्स की बात कर रहा है कि अलग अलग टाइप्स की विमेन को या अलग अलग एज के विमेन को जो है वो अलग अलग बैंगल्स पहनना चाहिए एंड हर ग्रुप में जो है बैंगल का एक अलग सिग्निफिकेंस है, बैंगल के कलर का अलग एक सिग्निफिकेंस है। तो जितनी भी हमारी सिंगल यंग वुमेन है उनको जो है सिल्वर और ब्लू कलर के पहनने चाहिए क्योंकि ये जो है माउंटेन मिस्ट को रिजेंबल करते हैं एंड इसके अलावा एक फ्रेशनेस को रिजेंबल करते हैं जो कि उनके फ्यूचर के साथ या उनकी लाइफ के साथ या उनकी एज ग्रुप के साथ रहता है, ठीक है।
इसके अलावा जो बाकी कलर जो वो प्रेफर कर सकते हैं वो आ जाता है पिंक और रेड, ठीक है। पिंक के अलग अलग शेड्स और रेड भी नहीं, लाइट रेड, ठीक है। लाइट रेड कलर वो पहन सकती हैं एंड ये शोकेस करता है फ्लावर के जो बड होते हैं वो जिस तरीके से खूबसूरत सा हल्का सा पिंकिश टिंट देते हैं या रेडिश टिंट रखते हैं, वो शोकेस करता है एंड वो बताता है कि इनकी जो लाइफ है वो आगे जाके एक प्रॉस्परस लाइफ हो सकती है। इसके अलावा वो जो है ग्रीन कलर के बैंगल्स भी पहन सकती हैं जो कि एक नई लीफ की तरह शोकेस करते हैं एंड वो बता अगेन वही चीज़ है कि वो बताते हैं कि उनका फ्यूचर जो है वो अभी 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 वो इस एज ग्रुप में आई हैं एंड वो जैसे एक नई लीफ होती है उसका एक अलग कलर होता है, एक अलग ग्लो होता है, वैसे ही वो जो यंग मेडन है उस वो अभी अभी इस एज ग्रुप में आई है एंड वो भी जो है यंग है, उसका एक अलग ग्लो है, ठीक है। वो शोकेस कर देता है ग्रीन कलर हमारा, ठीक है। एंड आगे की लाइन से ये आ जाते हैं कि इंडियन कल्चर में या इंडियन सोसाइटी में जो है कि कलर्स जो हैं वो अलग अलग एज ग्रुप्स के लिए बने हैं। लाइक बैंगल्स के जो कलर्स हैं वो अलग अलग एज ग्रुप्स के लिए बने हुए हैं, अलग अलग ओकेजन्स के लिए अलग अलग कलर्स या अलग अलग टेक्सचर्स का यूज़ करते हैं। एंड बैंगल्स को यूजुअली हम एसेसरीज की तरह यूज़ नहीं करते हैं, ये बहुत सारी चीज़ें एम्फसाइज करते हैं या हाईलाइट करते हैं, उनका रोल एक्सप्रेस हो जाता एक्सप्रेस करने के लिए हम यूज़ करते हैं कि हम फेमिनिटी को शो करने के लिए, ब्यूटी को शो करने के लिए एंड कल्चरल आइडेंटिटी को शो करने के लिए हम बैंगल्स पहनना प्रेफर करते हैं। सो, ये हो जाता है हमारा थर्ड स्टैंजा। नेक्स्ट स्टैंजा पे चलते हैं। तो नेक्स्ट स्टैंजा है हमारा some are like fields of sunlight corn met for a bride on her bridal morn, some like the flame of a marriage fire, or rich with the hue of a heart's desire, tinkling, luminous, tender and clear, like her bridal laughter and the bridal tear. Simple सा है। अब इससे पहले तो उन्होंने मेडन की बात कर ली कि यंग एज है, शादी नहीं हुई है। अब वो बात कर रहे हैं उन लड़कियों की जिनकी शादियां हो गई या एक लड़की के नेक्स्ट स्टेज की जहाँ पे उसकी शादी हो गई या होने वाली है। सो मैरिड uh, जिनकी शादी होने वाली है उनको कैसे पहनना चाहिए? उनको सनलाइट क्लो कॉर्न जैसे, या आप कह सकते हो कि ऑरेंज शेड हो गया, रेड शेड हो गया, ये उन्हें पहनना चाहिए। येलो शेड हो गया, ये उन्हें पहनना चाहिए, क्योंकि ये जो शेड्स हैं जो है ये उनकी मैरिड लाइफ को, ये उनके आगे फ्यूचर को दिखाते हैं एंड uh, ये शोकेस करते हैं कि वो अब मैरिज की एज की हो चुकी है, ठीक है। सो ब्राइडल मॉर्निंग में यानी कि जिस दिन शादी होनी चाहिए उस दिन उनको येलो और ऑरेंज कलर पहनना चाहिए। इसके अलावा जो आग का कलर होता है या फ्लेम का जो कलर होता है उस कलर की भी चूड़ी जो है वो पहन सकती है, ठीक है। इसके अलावा वो रेड कलर की चूड़ी भी वो पहन सकती है जो कि उसके हार्ट के डिजायर्स को शोकेस करती है। इसके अलावा उन्हें जो है मतलब चमकदार येलो चमकदार, ल्यूमिनस, टेंडर और क्लियर, मतलब ज़्यादा टेक्सचर्ड चूड़ियाँ नहीं पहननी चाहिए। एंड ह्यूज कौन कौन से उनको यूज़ करने चाहिए या कौन कौन से कलर्स उन्हें यूज़ करने चाहिए, तो रेड, येलो एंड ऑरेंज का ही शेड उन्हें यूज़ करना चाहिए, ठीक है। एंड यूजुअली आप जितनी भी इंडियन वेडिंग्स होती हैं या हिंदू हिंदू मान्यताओं के हिसाब से जो वेडिंग्स होती हैं, वहाँ पे आप अगर देखोगे तो जो दुल्हन होती है वो यूजुअली यही रंग प्रेफर करती है या उन्हें उन्हें कहा जाता है कि आप इन्हीं तीन कलर्स का जो है शेड आप पहन। कंटेक्स्ट देख लेते हैं तो इस स्टैंजा का कंटेक्स्ट ये है कि इस स्टैंजा में बैंगल्स जो है वो बताई जा रही हैं कि एक ब्राइड के लिए उसकी वेडिंग डे के लिए कौन सी चूड़ियाँ प्रेफरेबल है, अच्छी रहेंगी एंड ये सिंबलाइज करती हैं इंडियन वेडिंग्स को, ठीक है। कि इंडियन वेडिंग्स में चूड़ियों का क्या इंपॉर्टेंस है, बैंगल्स का क्या इंपॉर्टेंस है एंड ओवरऑल जो है वो वुमेन्स के लिए वेडिंग का क्या इंपॉर्टेंस है। ओके, एक्सप्लेनेशन देखते हैं तो एक्सप्लेनेशन की ये है कि इस स्टैंजा में जो है सेलर जो है वो बताता है कि एक जिसकी शादी होने वाली है उसे येलो कलर की बैंगल्स को पहनना चाहिए मॉर्निंग में, ठीक है। जिस दिन शादी होने वाली है उसकी मॉर्निंग में उसे येलो कलर की चूड़ियाँ पहननी चाहिए एंड ये शोकेस करता है कि वो एक ग्रोन वुमेन हो गई है एंड अब वो शादी के लिए प्रिपेयर है, शादी के लिए वो रेडी, ठीक है। शादी के टाइम पे जो है उसे ब्राइट रेड और ऑरेंज कलर की चूड़ियाँ पहननी चाहिए, बैंगल्स पहनने चाहिए एंड ये बताता है उसके जो डिजायर्स हैं, उसकी जो विशेस हैं, जो वो आगे एक होपफुल फ्यूचर रख के वो शादी करने के लिए तैयार है एंड एक न्यूली वेडेड है, ये उसको शो करता है। ओके, इसके आगे उन्होंने कुछ फ्रेजेस यूज़ किए हैं जिससे वो डिस्क्राइब करना चाह रहे हैं कि बैंगल्स किस तरीके के हैं या किस तरीके की चूड़ियाँ जो हमारी न्यूली वेडेड ब्राइड है वो पहनेगी एंड ये जो है उसकी लाइफ किस तरीके से रखेंगे, तो उसकी लाइफ हैप्पी रखेंगे, सॉफ्ट रखेंगे, क्लियर रखेंगे। एंड ये जितनी भी डिस्क्रिप्शन है ये सब क्या बता रहे हैं या ये सब बैंगल्स जो है वो क्या बता रहे हैं, ये ब्राइड की जो है वो उसकी खुशी भी बता रहे हैं कि वो खुश भी है कि उसकी शादी हो रही है, उसकी वो अपनी लाइफ के नेक्स्ट स्टेज पे जा रही है एंड उसका दुख भी बता रहे हैं क्योंकि अब वो नेक्स्ट स्टेज पे जाने के लिए उसे क्या करना पड़ रहा है, उसे अपनी फैमिली को छोड़ना पड़ रहा है, अपना मेडनहुड छोड़ना पड़ रहा है एंड उसे अपना पूरा पास्ट छोड़ के एक दूसरे के घर में जाना पड़ रहा है, किसी दूसरे के घर में जाके अपनी नई लाइफ को आगे उसे बढ़ाना है। तो ये आ जाता है हमारा स्टैंजा थ्री एंड इस स्टैंजा का इम्पोर्टेंस ये है कि वो हमें इमेज शोकेस करता है प्रॉस्पेरिटी की, वार्मथ की, इमोशनल डेप्थ की एंड कल्चरल इंपॉर्टेंस की। एंड इस कल्चरल इंपॉर्टेंस में मैरिज क्या इंपॉर्टेंस रखती है, ब्राइड्स में क्या इमोशंस आते हैं एंड ओवरऑल शादी में जो है बैंगल क्या इंपॉर्टेंस प्ले करता है, इसके बारे में हमें पता चलता है। ओके, नेक्स्ट स्टैंजा पे चलते हैं। इस स्टैंजा हमारी पोएम का लास्ट स्टैंजा है एंड स्टैंजा की लाइंस है, some are purple and golden fleckled grey, For she who has journeyed through life midway, whose hands have cherished, whose hands have loved has best, cradled fair sons on her faithful breast, and serves her household in fruitful pride, and worships the gods at her husband's side. So अब उनका कहना है कि एक लड़की की शादी हो चुकी है, इससे पहले वाले स्टैंजा में उन्होंने कहा कि उसकी शादी हो रही है। अब वो कह रहे हैं कि अ, ऐसे कलर्स जैसे कि पर्पल हो गया, गोल्डन हो गया, ग्रे हो गया, ये सारे कलर्स जो हैं कैसी वुमेन के लिए हैं जो मिडिल एज पे है, जिसने अपनी लाइफ को एक्सपीरियंस कर लिया है, उससे अ, उसने अपनी मैरिड लाइफ को एक्सपीरियंस कर लिया है, उसने अपने अ, बच्चों को खिला लिया, उसके बच्चे बड़े हो चुके हैं इस समय, उसने अपने जितने भी हाउस होल्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी थी उनको बहुत अच्छे से निभाई है एंड उसको गर्व है कि उसने इतने अच्छे से वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज निभा ली हैं एंड वो हमेशा गॉड को वर्शिप करती है अ, अपनी फैमिली के फ्यूचर के लिए एंड वो हमेशा जो है अपने हस्बैंड के साइड में रह के वर्शिप करती है। अगर हिंदुइज्म को आप जानते हैं तो हिंदुइज्म में हस्बैंड वाइफ हमेशा साथ में पूजा करते हैं एंड प्रेफरेबली जो है वाइफ हस्बैंड के बगल खड़े होके उनका साथ। तो ये तीन कलर्स एक ऐसी वुमेन के लिए हैं जो अपने मिडिल एज में है, यानी कि उसने अपनी चीज़ें अपनी लाइफ को एक्सपीरियंस कर लिया है, उसने जो भी अचीवमेंट थी अपनी लाइफ में वो उसने अटेन कर ली है। ठीक है, कंटेक्स्ट देखते हैं तो ये लाइन डिस्क्राइब करती है बैंगल्स को, जो कि सिंबलाइज करते हैं मैच्योरिटी को, अकम्प्लिशमेंट को, जो कि एक वुमेन अपनी लाइफ में अचीव कर सकती है अगर उसकी लाइफ फुलफिलिंग है। एंड ये हाईलाइट करता है उसका role as a nurturer, as a mother, as a devoted wife and as a religious devotee. Okay, and ये इंडिया की आप कह सकते हो हिंदुइज्म की जो कल्चरल वैल्यू है उन्हें शोकेस करता है। मैं इंडिया पॉइंट नहीं करना चाहूँगी क्योंकि India is a secular country and यहाँ पे अलग अलग रिलीजन रहते हैं, so Hinduism will be a more appropriate word. Explanation की बात करते हैं तो फाइनल स्टैंजा में जो है बैंगल सेलर वो ऐसे बैंगल्स को डिस्क्राइब कर रहा है जिनका कलर जो है वो purple, grey and golden freckles के साथ है वो। एंड uh, ये उन वुमेन के लिए है जो अपनी मिडिल एज में है, जिन्होंने अपनी लाइफ को जी लिया है, उन्होंने चीज़ें अचीव कर ली हैं अपनी लाइफ में, अपनी लाइफ को उन्होंने फुलफिल कर लिया है एंड उन्होंने अपनी फैमिली रेस कर ली है, चिल्ड्रंस को रेस कर लिया है एंड इस वजह से पर्पल कलर जो है वो डिनोट करता है उनकी प्राइड और रिस्पेक्ट को कि वो एक एक डिवोटेड वाइफ रही हैं, एक केयरिंग मदर रही हैं, एक नर्चर रही हैं। ठीक है, ये जो सारे रोल्स थे वो उन्होंने अपने फुलफिल कर लिए हैं एंड इसलिए वो पर्पल कलर उनके प्राइड और रिस्पेक्ट को डिनोट कर देता है। ग्रे कलर जो है वो डिनोट करेगा उनके मेच्योरिटी को या उनके मिडिल एज होने को। ग्रे कलर यूजुअली बहुत डल कलर है एंड ये बताता है कि सामने वाला काफ़ी सीरियस है। So middle age middle age में औरत जो है वो उसको इतना समझ आ जाता है या एक वुमेन जो है उसे इतना समझ आ जाता है कि अपनी लाइफ को आगे कैसे जीना है। वो ऑलमोस्ट हर चीज़ जो होती है अपनी अ, इस एज में वो एक्सपीरियंस कर चुकी है। इसके आगे जो है स्पीकर प्रेस करता है वर्च्यूज को जो कि एक वुमेन में पाई जाती है एंड वो virtues usually as a mother and as a wife Indian Indian society में पर्टिकुलरली हिंदुइज्म में उस टाइम पे पाई जाती थी। एंड इसके अलावा कि वो अपने स्पाउसेस के साथ, अपने हस्बैंड्स के साथ एज अ फेथफुल वाइफ रही हैं वो through out their life and वो प्राउडली जितने भी उनके हाउस होल्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी रिस्पॉन्सिबिलिटीज थी उन्होंने उसे संभाला है, अपने बच्चों को बहुत अच्छे से रेस किया है एंड वो अपना उनका जो लव है गॉड के तरफ वो उसको लेके भी श्योर हैं, वो बहुत अच्छी रिलीजियस डिवोटी हैं एंड वो अपने हस्बैंड के साइड में रह के गॉड की पूजा करती हैं। ओके, सो स्टूडेंट्स, इसी के साथ हमारे दोनों पोएम्स का जो एक्सप्लेनेशन वो खत्म होता है एंड हमारी वीडियो भी एंड हो जाती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कोई डाउट, कोई क्वेश्चन, कोई सजेशन आता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि ऐसे कंटेंट आपको और मिलता रहेगा। आ, अगर आप ये बुक परचेज करना चाहते हैं तो आप वो बुक ये बुक परचेज करने के लिए आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हैं, वरना अमेजोन और फ्लिपकार्ट से भी परचेज कर सकते हैं। एंड अगर आप इसे अपने किसी मोबाइल डिवाइस में पढ़ना चाह रहे हैं लाइक ट्रैवल करते हुए, तो आप इसे जो है गूगल प्ले बुक से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you so much for watching the video and I will see you on the next one.